मेंडल के आनुवांशिकता के नियम, class 10th science. सबसे पहले हम बात करेंगे कि मेंडल ने मटर के पौधे के अनेक विकल्पी या यूँ कहें कि विपर्यासी लक्षणों, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स की स्टडी की। तो उन्होंने मटर के पौधे के अनेक विकल्पी लक्षणों की स्टडी की, जैसे लंबे पौधे, बोने पौधों को उन्होंने जनक के रूप में लिया, लंबे पौधे भी लिए, बोने पौधे भी लिए, और इससे प्राप्त जो संतति पीढ़ी थी, मतलब जो भी आने वाली पीढ़ियां थी, उसमें भी उन्होंने लंबे और बोने पौधों के परसेंटेज की गणना की। तो सबसे पहले हम उनका ये नियम देखते हैं, मेंडल का प्रभाविता का नियम, जो प्रथम संतति पीढ़ी पर आधारित है कि जो प्रथम संतति पीढ़ी होती है कि दो विकल्पी लक्षणों वाले जनकों के बीच जब संकरण कराया जाता है, दो विकल्पी लक्षणों वाले, विकल्पी लक्षण मतलब आप ले सकते हैं बोने पौधे और लंबे पौधे, तो एक विकल्प बोने पौधों का हो गया, एक विकल्प लंबे पौधों का हो गया। तो ये एक लंबे पौधे और एक बोने पौधे, मतलब दो विकल्पी लक्षणों वाले जनक हो गए, एक लंबा पौधा जनक हो गया, एक बोना पौधा जनक हो गया। तो इनके बीच अगर संकरण कराया जाता है तो जो पहली पीढ़ी प्राप्त हो रही है, जिसको हम कह रहे हैं कि प्रथम संतति पीढ़ी, एफ वन पीढ़ी, उसके पौधों में केवल एक ही जनक के लक्षण दिखाई देते हैं। बड़ी अजीब बात है ना, केवल एक ही जनक के लक्षण दिखाई देते हैं, प्रकट होते हैं। और फिर उन्होंने कहा कि जो लक्षण दिखाई देते हैं उसे हम प्रभावी लक्षण कहते हैं, और जो लक्षण नहीं दिखाई देता है उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो आ, दो विकल्पी लक्षण, मतलब क्या हुआ कि जनक के अंदर क्या लिया जा रहा है, जनक के अंदर हम ले रहे हैं लंबा पौधा जिसको हम कैपिटल टी कैपिटल टी कह रहे हैं, और ले रहे हैं हम बोना पौधा, मतलब दो विकल्पी लक्षण वाले जनकों के बीच में इस तरह से संकरण कराए जा रहे हैं। बोने पौधे के लिए हम स्मॉल टी स्मॉल टी यूज कर रहे हैं और ये संकरण हुआ। तो दो विकल्पी लक्षण वाले जनकों के बीच संकरण कराया जाए। शब्द का अर्थ समझ लीजिएगा, विकल्पी लक्षण वाले मतलब यहाँ ये हमारा लंबा पौधा और यहाँ हमारा बोना पौधा, जिनको कहते हैं विपर्यासी लक्षण, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर से ये लंबा है और ये बोना है, और इनके बीच में क्या कराया जा रहा है, संकरण कराया जा रहा है। तो ये मेंडल ने बताया कि इस संकरण से जो आ, प्राप्त जो एफ वन पीढ़ी होगी, जिसको हम कह रहे हैं कि प्रथम संतति पीढ़ी है, तो उसमें केवल एक ही पैतृक जन की लक्षण दिखाई देता है, मतलब उनका मिला-जुला प्रभाव जो है वो आ, प्रथम संतति पीढ़ी में दिखाई नहीं देता है। अब ये कैसे होता है कि इनके बीच में अगर आपने संकरण कराया तो यहाँ मिला-जुला प्रभाव दिखाई नहीं देगा या मध्यम आकार के पौधे आपको नहीं मिलेंगे। एफ वन पीढ़ी में केवल जो है वो आ, क्या होंगे, जो सभी पौधे होंगे वो कैसे होंगे, लंबे पौधे होंगे, मतलब उसमें कोई भी मध्यम आकार का पौधा या बोना पौधा नहीं होगा।
तो फिर ये एक यहाँ पर मेंडल का हम इसे कहेंगे कि प्रभाविता का नियम है, क्योंकि ये सभी प्रभावी लक्षण वाले, जिसको हम कह रहे हैं कि प्रभावी लक्षण प्रकट होते हैं और सभी लंबे पौधे हमें प्राप्त होते हैं। तो फिर ये आ, हम कह सकते हैं कि मेंडल का इसे हम प्रभाविता का नियम या लॉ ऑफ डोमिनेंस कहेंगे कि जब दो विकल्पी लक्षणों वाले जनकों के बीच संकरण कराया जाता है, विकल्पी लक्षण एक लंबा पौधा एक बोना पौधा, ठीक है, तो इनके बीच अगर संकरण कराया गया तो एफ वन पीढ़ी में केवल एक ही जनक के लक्षण दिखाई दिए। किस जनक के दिखाई दिए? लंबे पौधे के, और सभी हमें कैसे प्राप्त हुए? लंबे पौधे प्राप्त हुए। और जो जनक कि जिसके लक्षण हमें दिखाई दिए उसको हमने कहा प्रभावी लक्षण, और जो नहीं दिखाई दिए उसे हमने कहा अप्रभावी लक्षण। अरे तो फिर यहां से जो है दो सवाल खड़े होते हैं, दो सवाल ये खड़े होते हैं। देखिए ये मेंडल का प्रभाविता का नियम तो पूर्ण हो गया है, ठीक है। अब हम सवालों के जवाब देंगे कि यहां से दो सवाल खड़े हो रहे हैं कि मेंडल के प्रयोगों द्वारा कैसे पता चला कि ये लक्षण प्रभावी है और ये अप्रभावी है, मतलब कौन से लक्षण प्रभावी है और कौन से अप्रभावी हैं। तो अगर ये लंबे पौधे मिले हैं तो फिर ये प्रभावी लक्षण कैसे हुआ? तो हम कह रहे हैं कि मेंडल के प्रयोगों द्वारा कैसे पता चला कि लक्षण प्रभावी है अथवा अप्रभावी होते हैं। और फिर ये भी विचार आ सकता है कि क्या ये एफ वन पीढ़ी में प्राप्त लंबे पौधे अपने जनक अर्थात जो पैतृक लंबे पौधे हैं उनसे पूरी तरह से समान है क्या? तो इन दोनों के जवाब जो है वो आ, हम आसानी से मेंडल के प्रयोगों द्वारा दे सकते हैं कि मेंडल ने क्या किया कि ये एफ वन पीढ़ी के जो पौधे थे, हालांकि मैं उसके लिए अलग से आपको वीडियो के द्वारा पूरी बात को स्पष्ट करूंगा, लेकिन फिर भी चूंकि ये दोनों प्रश्नों के जवाब देना है इसलिए हम इसको यहाँ समझते हैं कि मेंडल ने क्या किया कि एफ वन पीढ़ी में, एफ वन पीढ़ी के पौधों में यह स्वपरागण उन्होंने कराया। तो आ, उन्होंने क्या पाया, मतलब उन्होंने ये यहाँ क्या किया कि ये एफ वन पीढ़ी के पौधों में ये मतलब ये इनमें स्वपरागण कराया, मतलब टी स्मॉल टी में स्वपरागण, मतलब इस T small T into T small T कराया, मतलब इन्होंने इन जो एफ वन पीढ़ी के पौधे थे इनमें स्वपरागण कराया। तो उन्होंने पाया कि एफ टू पीढ़ी जो उन्हें प्राप्त हुई उसमें उसमें सभी पौधे लंबे नहीं थे, मतलब लंबे और बोने पौधों का जो अनुपात था वो तीन अनुपात एक था, मतलब हर चार पौधे में से तीन लंबा और एक बोना पौधा था। तो स्पष्ट हुआ कि एफ वन पौधों द्वारा लंबाई और जो एफ वन पौधे हैं या एफ वन पीढ़ी के जो पौधे थे उनसे उनमें से उनसे लंबाई और बोनेपन दोनों की वंशानुगति हुई। मतलब क्या हुआ कि एफ वन पीढ़ी में केवल लंबाई वाला ही लक्षण प्रकट हुआ था, मतलब जो एफ वन पीढ़ी में जो लंबाई वाला लक्षण प्रकट हुआ था तो हम कह सकते हैं कि वो जो लक्षण था वो प्रभावी लक्षण था। परंतु जब हमने जब बाद में उनमें जो उन लंबे पौधों में जो एफ वन पीढ़ी के पौधे थे उनमें स्वपरागण कराया तो फिर हमने हमें उसमें बोने पौधे भी प्राप्त हुए। तो इसका मतलब ये है कि बोने पौधों का जो लक्षण था वो एफ वन पीढ़ी में दिखाई नहीं दिया था, इसलिए हमने उसको अप्रभावी लक्षण नाम दिया था। तो इस तरह से मेंडल का प्रभाविता का नियम है कि जब दो विकल्पी लक्षण वाले जनकों के बीच संकरण कराया जाता है तो प्राप्त एफ वन संतति में के पौधों में केवल एक ही जनक के लक्षण दिखाई देते हैं और जो लक्षण दिखाई देते हैं उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं, और जो नहीं दिखाई देते हैं, जो नहीं दिखाई दे रहे हैं उन्हें अप्रभावी लक्षण कहते हैं। धन्यवाद।